फ्रेंड्स, आज chawal ke aate की ढूंढी बनाएंगे। शादी वगैरह शुभ कार्यों में, चाहे बेटे की शादी हो या बेटी की, तो शुभ कार्यों में इस laddu को दिया जाता है, कोइछा में दिया जाता है, यानी सुहागिन औरतों के आंचल में इस laddu को भर के दिया जाता है। इसके लिए chawal ka aata धो के आप chawal को सुखा लीजिए, फिर उसका आटा पिसवा लीजिए। तो एक कप आटे को आप अच्छे तरह से भारी तले की कढ़ाई में भूनिए। फ्लेम को लो रखिए। पाँच से छः मिनट भूनने के बाद हमने इसमें आधा कप तिल डाल दिया था और तिल डालने के बाद भी उन इसे भूना और जब ये भून के खुशबू सी आने लगी तब इसके बाद हमने इसमें डाला घी। वन फोर्थ कप हमने इसमें घी डाला है और थोड़ा सा chawal ka aata एक्स्ट्रा भून के हमने रख दिया है, ताकि जो हम पाक बनाएंगे तो कम या ज़्यादा हो तो हम इसका इस्तेमाल भुने हुए आटे का कर सकें। देखिए इस तरह से आपको एकदम हल्का गुलाबी होने तक भून के आटा तैयार करना। बस ध्यान रहे कढ़ाई थोड़ी भारी तले की हो, chawal ka aata कच्चा ना रहे। अब इसमें हम एक कप बुरादा ही डाल दे रहे हैं नारियल का, जिससे इसका स्वाद बहुत अच्छा हो जाए। आप इसमें सौंठ डाल सकते हैं और बाकी मसाले डाल सकते हैं, पर थोड़ा सा हाँ मैं ले जा रही हूँ, उन्हें सौंठ वगैरह पसंद नहीं है, लौंग वगैरह, तो मैंने नहीं डाला क्योंकि आजकल बच्चों को पसंद नहीं आता। पर शादी ब्याह में बनाए जाते हैं ये laddu, तो आप ड्राई फ्रूट्स जितना चाहें उतना घी में सेक लीजिए। सेक लेने से घी में आपके जो रोस्टेड नट्स हैं इनका स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाता है। अब ये हमने एक कप इसमें डाला है चीनी, इसमें थोड़ा सा हाफ कप करीब पानी डाला है। अब इसे हम गरम करेंगे और इसमें मैंने आधा केजी खोया डाला है और खोया हमारा एकदम मैंने भून कर एकदम सूखा कर लिया था, यानी गुलाबी, तो फिर हमने डाल दिया। अब हम इसमें जो ड्राई फ्रूट्स तले थे उसे काट लेंगे chawal ke aate में। Chawal ka aata भुना हुआ बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस laddu ये तैयार होता है। शुभ कार्यों में इसे दिया जाता है। थोड़ा सा मैं टेस्ट और बढ़ाने के लिए और चेंज करने के लिए इसमें खोया डाली हूँ और खोया डालने के बाद इसे हम पकाएंगे और जब पकाएंगे तो इसको चेक करना होगा, जैसी चाशनी बनती है हमारी दो तार की, सेम उसी तरह से बन जाए। पहले चेक किया हमने दो तार की चाशनी, यानी जब चाशनी हम डालें और अपनी थाली को करवट करें तो चाशनी नीचे न गिरे। अब ड्राई फ्रूट सारे कट करके हमने डाल दिया है।
जितना ज़्यादा आप हो सके इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, आपके पसंद के जो भी हों। इसके बाद चाशनी डालिए, धीमे धीमे भी डाल सकते हैं। वैसे मैं हाफ चाशनी से ज़्यादा एक बार डाल दूंगी, थोड़ी सी चाशनी को बचा लूँगी। ये देखिए थोड़ी सी। अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करते समय आपको ध्यान रखना होगा कि बहुत ज़्यादा अगर हो गया तो आपको सूखा आटा भुना हुआ डालना पड़ेगा, और अगर चाशनी कम हो गई तो बनानी, तो इसीलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा से चाशनी बना दी थी। एक कप, दो कप, ढाई कप, ढाई कप करीब हमारे पास आटा चावल का, तिल और नारियल का बुरादा मिला के टोटल था, तो इसमें मैंने इस तरह से डाल दिया। और अब ये बाइंडिंग पोजीशन में आ गया है। इसे थोड़ा सा गर्म है, थोड़ा ठंडा होने दें, यानी हाथ से सहने लायक इसकी गर्मी हो। बहुत गर्म अगर आप करेंगे, बनाएंगे तो आपके हाथ भी जल सकते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। ये ज़्यादा भी ठंडा हो जाएगा तब भी इसका लड्डू बहुत ही अच्छा बनेगा। खोया डालने के कारण ये काफ़ी स्वादिष्ट हो जाता है। ये शुभ काम के लड्डू जो हैं ये इतने टेस्टी और बेहतरीन लगेंगे कि अगर आप एक बार इस लड्डू को बनाएंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे। देखिए इस लड्डू को हम अभी बनाएं तो बन जाएगा, पर सोच रहे हैं कि जो हमारे थोड़ा सा और बचा हुआ है उसे भी हम डाल दें। पहले हम लड्डू आपको बनाकर दिखाएं ये लड्डू, और चावल का आटा अभी भी पड़ा हुआ है तो उसको भी मिक्स कर देंगे। देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट सा लड्डू हमारा बन रहा है। ये देखिए वो जो चावल का आटा हमने भूना है के रखा है उसमें हमने ना तो घी डाला है ना कोई चीज़ें, बस सिंपल भुना हुआ आटा है। अगर आप बांधना चाहते हैं तो इसी तरह से लड्डू का आटा बांध लीजिए, पर अगर आप सोचें कि जो बाकी बची हुई चाशनी है उसका भी हम यूज़ कर लें तो आप इस तरह से लड्डू बना लीजिए और जब चाहें तो उसे का यूज़ कर लीजिए। देखिए, ये देखिए इस तरह से बहुत आसानी से बच्चे भी इस लड्डू को बनाकर यूज़ कर सकते हैं। बहुत सॉफ्ट है, आपको हाथ में घी घी एकदम जैसे हम दबाते हैं तो घी घी नज़र आता है। अब इसमें मैंने आधा कप और चावल का भुना आटा मिक्स कर दिया और थोड़ा सा जो बचा हुआ पोर्शन है, कढ़ाई ठंडी हो गई हल्की, तो हम इसमें ही डाल देंगे अपने आटे और फिर बाकी में मिक्स कर देंगे। जितना ज़रूरत पड़ेगा आटा चेक करते हुए हम मिक्स कर लेंगे। तो हमें लगा कि आधा कप से थोड़ा सा और ज़्यादा आटा लगेगा, क्योंकि कढ़ाई भी इससे साफ़ हो जाएगी और जितने आपके खोए और चीनी का पेस्ट रहेगा वो तुरंत निकल जाएगा। इस तरह से हाथ से दबाते हुए हम इसे मसलते हुए लड्डू के फॉर्म आने तक इंतज़ार करेंगे। अगर हमको लगे कि लड्डू परफेक्ट बंध जाएगा तो हमें आटा मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा आटा, अगर आपको चिपचिपा लगे तो आप और भी मिक्स कर सकते हैं। पर देखिए लड्डू अच्छे से बंध रहा है तो हम दबा दबा कर इसका लड्डू बाँध देंगे। ये लड्डू आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं, इसमें गोंद वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, अजवाइन, हल्दी, सारी चीज़ें, जितनी चीज़ें डाल सकते हैं। पर ये शुभ काम में बनने वाला ढूंढी है, इसे चावल की ढूंढी कही जाती है यूपी में, और अक्सर ये शादी ब्याह के मौके पर बनती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। पर इसमें जब हमने खोया और ड्राई फ्रूट्स डाल दिया तो ये और भी टेस्टी लड्डू बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आती है और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर बताइएगा कि आपको ये हमारा लड्डू बनाने का तरीका कैसा लगा। थोड़े से चावल के अंदर फ्री के टूटे हुए चावलों को धुलकर हमने पीस लिया। उसके बाद देखिए ढेर सारे लड्डू बनाकर तैयार कर दिए। टोटल एक के जी से ज़्यादा ये लड्डू बनकर तैयार हैं। अगर आप इस तरह से किसी को बना के लड्डू खिलाएँगे तो वो बहुत ही खुश हो जाएगा। ये एकदम सॉफ्ट लड्डू बने हैं। देखिए, ये देखिए, और कितना लाजवाब कि आप एक बार बनाएँगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी ज़रा सी भी पसंद नहीं आती तो प्लीज़ मेरे वीडियो को आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए। नेक्स्ट।